अब कोरोना से जान गंवाने वाले लोगों के मृत्यु प्रमाण पत्र पर इसे मौत के कारण के तौर पर दर्ज किया जाएगा। केंद्र ने सुप्रीम कोर्ट में बताया है कि स्वास्थ्य मंत्रालय और आईसीएमआर ने नई गाइडलाइंस तैयार की है। सुप्रीम कोर्ट की तरफ से इस मामले में सख्ती दिखाए जाने के 10 दिन बाद सरकार ने इस दिशा में कदम उठाया है। गाइडलाइंस के मुताबिक सिर्फ उन मौतों को कोरोना से संबंधित माना जाएगा जिनमें मरीज का RTPCR, molecular test, rapid antigen test किया गया हो। साथ ही किसी अस्पताल या घर में डॉक्टर ने जांच करके कोरोना संक्रमण की पुष्टि की हो। ऐसे मरीजों की मौत का कारण कोरोना मानकर मृत्यु प्रमाण पत्र में इसकी जानकारी दी जाएगी। जहर खाने, आत्महत्या, हत्या या फिर हादसे समेत दूसरे कारणों से होने वाली मौतों को कोरोना संबंधित मौत नहीं माना जाएगा, चाहे मरने वाला व्यक्ति संक्रमित क्यों ना हो।